दोस्तों, आप PAN card ko Aadhar card के साथ कैसे लिंक कर सकते हैं, कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, जब आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का ऑफिशियल पोर्टल में विजिट करते हैं तो दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। तो Link Aadhaar का Link Aadhaar वाले बटन को प्रेस करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ एरर फेस करना पड़ सकता है, जैसे कि दोस्तों हो सकता है अनेबल सर्विसेज का ऑप्शन देखने को मिले। तो फिलहाल दोस्तों अभी इसे क्लोज कर दिया गया है, अपग्रेड करने में लगा हुआ है डिपार्टमेंट। तो दोस्तों तीस तीन दो हज़ार बाईस से पहले भी बताया गया था कि आप अपना PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक कर लीजिए। तो दोस्तों कई व्यक्ति ने आधार कार्ड को PAN card के साथ लिंक नहीं किया, तो ऐसे में दोस्तों जो डेट है उसे एक्सटेंड कर दिया गया था, नोटिफिकेशन जारी किया गया था सरकार की तरफ से, जिसमें बताया गया था कि जो PAN card linking का डेट है वो एक्सटेंड हो चुका है। अब आप 31 मार्च 2023 तक PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक कर सकते हैं, जिसमें आपको दोस्तों कुछ फाइन पेमेंट करना होता था। जैसे कि दोस्तों अगर आप 30 जून 2022 से पहले पहले PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक कर देते हैं तो ऐसे में दोस्तों आपसे जो फाइन चार्ज है वह 500 है। अगर इसके बाद 30 जून 2022 के बाद अगर आप PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक करते हैं तो 1000 यहाँ फाइन रखा गया है, चार्ज आपको पेमेंट करना होगा, तभी आप PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों रिफियर सर्कुलर यहाँ बटन दिया गया है कि ऊपर प्रेस करते हैं तो एक पीडीएफ फॉर्मेट यहाँ ओपन होता है, जिसमें आपको सारी जो रूल एंड रेगुलेशन है वह बता दिया गया है नोटिफिकेशन में, इसे आप केयरफुली रीड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक नहीं करते हैं तो आपको कौन-कौन सी परेशानियों का फेस करना पड़ सकता है के बारे में बता दूं। पहला नंबर, अगर दोस्तों आप PAN card ko Aadhar card के साथ लिंक नहीं करते हैं तो आपका PAN card रद्द माना जाएगा। जब इसे आप कहीं यूज करने में लगाइएगा तो वहाँ पे दोस्तों एक यह एक दंडनीय अपराध माना जाएगा। दूसरा नंबर दोस्तों, अगर आप 31 मार्च 2023 के बाद अगर आप आईटीआर फाइल करोगे तो आप नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों अगर आपका कोई आईटीआर पेंडिंग वर्क हो वो भी नहीं कर पाओगे। तो ऐसे में दोस्तों जो थर्ड नंबर है, अगर आप आईटीआर में किसी तरह का करेक्शन चेंजेस करना चाहते हैं तो ये भी नहीं कर पाओगे। अगर आप अभी टीडीएस 10% पे करते हैं तो दोस्तों आपका PAN card रद्द हो जाने के बाद वहीं आपका जो टीडीएस है वो दो गुना हो जाएगा, डबल हो जाएगा, मतलब 20% आपको पे करना होगा टीडीएस। तो अब दोस्तों आप पूछोगे कि कैसे मैं इससे बच सकता हूं, तो दोस्तों फिलहाल इसके लिए कोई शॉर्टकट की नहीं है कि कंट्रोल प्लस एफ दबाया, फाइंड किया, नेम टाइप किया, वो पोर्टल मिल गया। तो दोस्तों फिलहाल के लिए ये सारे जितने सर्विसेज है इसे अभी शट डाउन किया गया है। तो दोस्तों जैसे ही कोई पोर्टल लॉन्च होता है, अपडेट आता है तो मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। तो फिलहाल के लिए दोस्तों अभी इसे शट डाउन रखा गया है। तो इसको लेकर के दोस्तों मैंने डिपार्टमेंट से बात किया, एनएसडीएल, यूटीआई जो भी डिपार्टमेंट आप जो है आधार लिंक करवाता है पैन कार्ड के साथ, उससे बात किया। तो दोस्तों अभी कोई पोर्टल ऐसा नहीं है कि जिससे आप कोई भी पैन कार्ड जो है आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं।